शायद ये है हीरो टाइम वाह मेरी शान तो पहले ही जा चुकी है अब तुमने मेरी लाइन भी चुरा ली बेंटन क्लासिक सीरीस में जब हमें काईगरीन देखने को मिली थी तो बेंटन फैंस को काईगरीन उतनी जादा पसंद नहीं आई थी अब इसके पीछे का रीजन यह हो सकता है कि बेंटन की क्लासिक सीरीस में काईगरीन की काफी कम एपिरियन्स हुई थी सबसे पहली एपिरियंस तो Ben Wolf वाले एपिसोड में ही हुई थी दूसरी एपिरियंस हुई थी Ben 10 के Perfect Day एपिसोड में जो की एक छोटा सा Cameo था जो की Ben 10 Dream देख रहा था लेकिन Ben 10 की Alien Force Series और Ultimate Alien Series में तो Ben 10 के Creators भूली गए कि Kai Green नाम का भी Character Ben 10 की Series में exist करता है तो Ben 10 के Creators ने Alien Force और Ultimate Alien में तो Kai Green को दिखाया ही नहीं लेकिन Ben 10 Omniverse में Kai Green ने दुबारा से Return किया जहां पर हमें Kai Green की काफी Appearance देखने को मिली और Kai Green Ben 10 फैंस के पीच भी Popular हो गई लेकिन इस बात की Confirmation तो हमें पहले ही हो गई थी कि Kai Green की साधी Ben 10 Nation से होगी क्योंकि आप सभी को पता होगा कि हमें Ben 10 की Classic Series में Ken 10 नाम के एपिसोड में हमें Ben 10 Thousand का बेटा दिखाया गया था जिसका नाम था Ken Tennyson जो की एक Black था लेकिन आप सभी को पता होगा हमारा Ben 10 Nation White है और अगर Ben 10 Nation की साधी जूली से होती तो Ben 10 का बेटा भी White होता लेकिन Ben 10 की साधी जब काई गरीन से हुई तो भी तो Ben 10 का बेटा Black हुआ तो हाँ इस बात की Confirmation तो हमें Classic में ही हो गी थी लेकिन Ben 10 की Omniverse Series में यह दिखा दिया गया कि काई गरीन की साधी Ben 10 से ही हुई है इसलिए आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Ben 10 की Series में दिखाए गए Ben 10 के Top 5 ऐसे एपिसोड जहां पर हमें Ben 10 और काई गरीन की काफी अच्छी बॉइंडिंग दिखाए गई है और अगर आप लोगों को वह एपिसोड देखने हैं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा तो वहाँ पर जाके आप इन एपिसोड को देख सकते हो वीडियो स्टार्ट करने से पहले इस वीडियो का लाइक एम और कमेंट एम भी जान लो इस वीडियो का लाइक एम है 300 लाइक और कमेंट एम है 300 कमेंट दोनों ही बराबर हैं नमबर फाइफ बैन वोल्फ अब इस वाले एपिसोड में हमें सबसे पहले काईगरीन देखने को मिली थी और बैन टैन ने जब काईगरीन को फर्स टाम देखा था तो बैन टैन उस पे फिदा हो गया था लेकिन हमें इस एपिसोड के एंडिंग में जाकी पता चलता है कि लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ बल्कि काईगरीन ने बैन टैन का मूर खराब कर दिया जिसके बाद ग्वैन ने भी काईगरीन को काफी जादा सुनाई थी लेकिन इस एपिसोड में ही हमें बैन टैन की लव सबसे पहले एपिरल हुई थी जिसका नाम था काईगरीन तो काईगरीन ने बिल्कुल भी अपनी अपिरेंस नहीं की थी और इसी एपिसोड में बाद में जाके काईगरीन ने अपनी अपिरेंस की थी और यहां पर काईगरीन की अपिरेंस काफी अच्छी थी क्लासिक सीरिस में जहां काईगरीन उतनी ज्यादा अच्छी नहीं लगती यहां पर बैंट टैनिसन ने काईगरीन की मदद करी थी काईगरीन यहां पर विएरवुल्फ को पसंद करती थी लेकिन यहां पर बैंट 10 को भी वो धीरे-दीरे करके पसंद करने लग गई थी और एंड में जाके तो आपको पता ही है यह हुआ था अब इस वाले एपिसोड में हमें Ben 10 काई गरीन को चड़ाते हुए दिखता है कि मिसिस टैनिसन क्योंकि यहाँ पर Ben 10 को पता चल गया था कि काई गरीन की शादी उससे ही होगी फ्यूचर में जाकर इसलिए Ben 10 काई गरीन को चड़ाता था यहाँ पर Ben 10 ने काईगरीन को काफी जादा प्रोटेक्ट भी किया था जिसकी वज़े से काईगरीन Ben 10 को भी काफी जादा पसंद करने लग गई थी मतलब धीरे धीरे करके पसंद करने लग गई थी अब देखो सामने वाली बंदी को अगर आप प्रोटेक्ट करते हो तो obviously हो तो फसी जाएगी तो यहाँ पर Ben 10 इसन ने काही गरीन के लिए अपने मन में थोड़ा सा प्यार तो जगा ही दिया था अब यहाँ पर basically हुआ ऐसा था कि Ben 10 आज तक दिनवी लड़कियों से मिल चुका था उन सभी को एक competition करना था जिसके बाद वो winner बनती, वो बनती Ben 10 इसन की wife अब अगर आप लोगों को यह देखना है कि इसमें winner कौन बना था तो आप लोग इस episode को जाके देख सकते हो मैंने link description में दे दिया है, अब यह episode काफी interesting था और यहाँ पर Ben 10 आज और काई गरीन की love bonding काफी अच्छी बन गई थी और यहाँ पर Ben 10 को काई गरीन काफी अच्छी तरीके से पसंद करने लग गई थी और obviously end में तो यह हुआ था जिसकी वज़ा से इन दोनों के मन में लड़ू तो फूटे थे तो obviously Ben 10 की शादी तो काई गरीन से होना बनती थी और यहाँ पर Ben 10 इसन को काई गरीन काफी अच्छी तरीके से पसंद करने लग गई थी क्योंकि हम उसके लाल गाल आराम से देख सकते हैं अब यह वाला एपिसोड काई और Ben 10 का इंट्रेस्टिंग एपिसोड इसलिए है क्योंकि यहाँ पर जो भी चीज़ें हुई थी वो सारी की सारी Ben और काई के रिलेशनसिप से ही रिलेटेड हुई थी जो कि काई और Ben 10 के रिलेशनसिप को आगे बढ़ाने में काफी ज़्यादा मदद कर सकती थी चाहे वो पहला वाला सीन हो जब Ben 10 कंफर्म कर रहा था कि यह प्रोजेक्टर है या फिर काई सच में आई है वो काफी ज़्यादा क्यूट था और अगर आपको Ben 10 की और काई गरीन की रिलेशनसिप में ज़्यादा इंट्रेस्ट है तो आप लोग इस वाले एपिसोड को देख सकते हो आपको सारी डीटेल्स के बारे में पता चल जाएगा तो हाँ यही थे Ben 10 की सीरीज के टॉप फाइव ऐसे एपिसोड जो की काई और Ben 10 की रिलेशनसिप को दिखाते हैं तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को औ नीचे कॉमेंट सेक्शन में बता देना और अगर आप लोगों को Ben और जूली के वीडियो चाहिए तो आप लोग नीचे कॉमेंट सेक्शन में Ben और जूली स्पैम कर सकते हो तो मैं असपर वीडियो बना दूँगा और लाइक हैं और कमेंट हैं भी प्लिस कंप्लीट करवा अदेना